हाय तो होता ये है कि अगर मैं किसी चीज़ में focus अपना डाल दूँ तो सारी focus उसमें डाल देती और हिंदी सीखने में मेरी focus कभी थी नहीं, इसलिए मेरी हिंदी इतनी वोकैबुलरी और ग्रामर और सब कुछ और बोलना बहुत ख़राब है और वो आपको इग्नोर करना पड़ेगा। तो मैं ये कह रही हूँ कि मैं हर किसी चीज़ पे focus करूँ तो बहुत ज़्यादा focus कर देती हूँ। फॉर इंस्टेंस मैं music पे focus करती हूँ। जितना focus करती हूँ कि सारे lyrics बार बार सुन के, पढ़ के रट मार देती हूँ और फिर उन्हें गाने भी शुरू कर। ये हुई ना अच्छी focus. मेरा गाना और मेरी आवाज़ उतना अच्छा नहीं है, पर मैं focus हूँ और मैं उस आर्टिस्ट को प्रमोट भी करती हूँ, क्योंकि उस गाने में मैं पहले हमेशा डालती हूँ cover song by APOORVA RAVI, original by, इसे किसी को पता नहीं, पर मैं हमेशा ये कोशिश करती हूँ कि ओरिजिनल आर्टिस्ट को हमेशा क्रेडिट मिले और मैं उनके गाने चुराए हुए ना, मैं ऐसे चोरी नहीं करती। पर आज मेरे focus तो comedy पे था। मैं इतना comedy देख रही थी कि मैं हम्म, एक मेरे बहुत बहुत सारे फेवरेट comedians हो चुके हैं। पहले सारे बहुत सारे फेवरेट म्यूजिशियंस थे, लेकिन अब शिफ्ट comedians. तो मुझे अभिषेक उपमन्यु और वो और कौन, ये श्रद्धा और ये हम्म, और कौन से है वो लड़की, हाँ निहारिका, वो बहुत पसंद है निहारिका। और हम्म, ऐसे जो मेरा focus अब comedians पे पड़ा है, तो मैं सोच रही थी, मैं मुझे मैंने जैसे पहले बताया ये अभिषेक उपमन्यु बहुत पसंद है, स्पेशली क्योंकि मैं कैट लवर हूँ ना, तो मुझे उसका कैट वाला जो उसने वीडियो बनाया था, स्पेशली वो न्यूट्रिंग के ऊपर, उसके लैंग्वेज में तो वो कटवाने के बारे में बात करता है, उसकी इस बिल्ली की कटवा दो, उस बिल्ली की कटवा। और अनफॉर्चुनेटली मैंने भी अब मेरे दोनों बिल्लियों की कटवा दी छः महीने के बाद। हम्म, अब दोनों खुश हैं। पता नहीं मुझे कोस भी रहे होंगे कभी कभी और इसीलिए मेरा ऑलिव मुझे बार बार देखे देखे म्याऊं म्याऊं करता रहता है। और अम्मा के पास तो जाके इतना प्यार जताता है, शायद कंप्लेन भी कर रहा होगा, इसने कटवा दी, इसने कटवा दी, ऐसे कर। ओके तो पर मैं आज मेरे दोनों cats को ऑब्ज़र्व कर रही थी। जब मैं ऑब्ज़र्व कर रही थी तो मैंने देखा कि एक बिल्ली जो अपने हाथ को ऐसे करके चाट रही है तो दूसरा भी ऐसे करने लगा, जैसे आइडेंटिकल ट्विंस हो। जैसे अगर ये अपनी पूंछ को <laughs> अगर ये अपने पूंछ को चाट रही है तो वो भी अपना पूंछ को चाट रहा है, हाथ चाट रहा है और फिर एक दूसरे को चाट रहे हैं। ये सब कॉमन ग्रूमिंग है, पर जब ग्रूमिंग करने के वक्त ये आइडेंटिकल ट्विंस बन जाते हैं। इसीलिए ये मेरा एडवाइस है सारे कैट लवर्स को कि कभी एक कैट मत लीजिए। कि मैंने काफ़ी पढ़ा है कि cats को ना कंपनी की ज़रूरत होती है, उन्हें identical like you know bonded pairs कहते हैं। तो अगर आपके पास सिर्फ एक बिल्ली है तो एक और लीजिए, अगर अलग जेंडर है तो दोनों को न्यूटर कर दीजिए, सेम जेंडर है तो भी न्यूटर कर दीजिए कीजिए, क्योंकि cats को न्यूटर करना बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि जैसे अभिषेक उपमन्यु ने बोला, उसके डॉक्टर ने बोला, cats की लाइफ में भी हम्म, या उन्हें न्यूटर लाइफ स्पैन इम्प्रूव हो जाता है। ये डॉग्स के लिए भी है, लाइफ स्पैन इम्प्रूव हो जाता है और वो ज़्यादा दिन रहते हैं और खुशी खुशी खेलते खेलते बच्चे रहते हैं, है ना। तो मेरी मेरे पास एक कुत्ता भी है और उसका भी मैंने न्यूटरिंग करवा दिया। नहीं, मैंने नहीं, माँ ने किया है। नहीं, माँ ने ऑपरेट नहीं किया, पर डॉक्टर के पास ले। सो ये बहुत इम्पोर्टेंट है न्यूटरिंग करवाना। और कभी-कभी मैं सोचती हूँ ह्यूमंस का भी न्यूटरिंग हो जाता।